हाय फ्रेंड्स, मैं akanksha sharma G.k with akanksha में आपका स्वागत करती हूँ। मध्य प्रदेश और पटवारी ग्रुप 2 के लिए जो हमारा प्रबंधन का एमसीक्यू का कोर्स चल रहा है उसका आज हम चौदहवां भाग करने वाले हैं। तेरह भाग हम इसके कर चुके थे। बहुत ही शानदार ये प्रश्न है। अगर आप इस पूरे की पीडीएफ लेना चाहते हैं तो चौदह सौ तिरसठ प्लस प्रश्नों की पीडीएफ आपको नब्बे रुपये में मिल जाएगी, तो आप इसको परचेज भी कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तीन सौ चौंसठ क्वेश्चन हमारे हो चुके थे, तीन सौ पैंसठ क्वेश्चन से हम स्टार्ट करेंगे। पहले के नहीं देखे हैं तो देख लीजिएगा पूरे क्वेश्चन। प्लेलिस्ट मिल जाएगी आपको प्रबंधन के एमसीक्यू उनके नाम से, और प्लेलिस्ट की लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। पहला क्वेश्चन है, वैज्ञानिक प्रबंध का सिद्धांत पुस्तक के लेखक कौन है? देखो, वैज्ञानिक सिद्धांत की तीन चीज़ें हैं जो आपको याद रखनी है कि वैज्ञानिक सिद्धांत किसने दिया था। तो वैज्ञानिक सिद्धांत दिया था टेलर ने। जो टेलर ने जो वैज्ञानिक सिद्धांत दिया था वो किस मॉडल से प्रेरित होकर दिया था? तो वो फ्योल के मॉडल से प्रेरित होकर दिया था। और तीसरा है कि वैज्ञानिक प्रबंध सिद्धांत पुस्तक के लेखक कौन है? तो जो लेखक हैं वो है फ्रेडरिक विंस्लो। तो ये तीनों ही फैक्ट आपको याद रखना है। अगला है, प्रतिवेदन को अन्य किस नाम से जानते हैं? अमर्यादित प्रतिवेदन, रिपोर्ट, मर्यादित प्रतिवेदन या संबंधित संबंधित जानकारी। तो प्रतिवेदन को और क्या बोलते हैं? अमर्यादित प्रतिवेदन भी बोला जाता है। प्रतिवेदन को रिपोर्ट भी बोला जाता है। तो अगर आपको अमर्यादित प्रतिवेदन या रिपोर्ट की बात की जाए तो आपको रिपोर्ट में आंसर टिक करना है। याद रखिएगा, रिपोर्ट में आंसर टिक करिएगा। अगर आपको प्रतिवेदन और अन्य किस नाम से जानते हैं तो आप रिपोर्ट पे क्लिक कीजिएगा। अगला है, हेनरी फ्योल द्वारा दिए गए प्रतिपादित प्रशासन के कितने सिद्धांत हैं? तो हेनरी फ्योल द्वारा प्रतिपादित प्रशासन के सिद्धांत हैं चौदह। हेनरी फ्योल ने प्रतिपा हेनरी फ्योल ने प्रशासन के कितने सिद्धांत दिए थे? तो हेनरी फ्योल ने प्रशासन के चौदह सिद्धांत दिए थे। हेनरी फ्योल ने प्रशासन के कितने सिद्धांत दिए थे? चौदह सिद्धांत प्रशासन के दिए थे। अपवाद द्वारा प्रबंध की धारणा के अनुसार दिन प्रतिदिन की दिन प्रतिदिन की प्रबंधकीय समस्याओं का समाधान कैसे कर किसको करना चाहिए? अपवाद द्वारा प्रबंधन की धारणा के अनुसार जो दिन प्रतिदिन की प्रबंधकीय समस्याएँ हैं उनका समस्या समाधान कैसे करना चाहिए? मध्य स्तरीय प्रबंधन को, शीर्ष प्रबंधन को, निम्न स्तरीय प्रबंधन को या इनमें से कोई नहीं? तो कर, इनमें से करना चाहिए शीर्ष मतलब निम्न स्तरीय प्रबंधन को। निम्न स्तरीय प्रबंधन को अपवाद द्वारा प्रबंध की धारणा के अनुसार दिन प्रतिदिन की प्रबंधकीय समस्याओं का सामना करना चाहिए। दिन प्रतिदिन की प्रति प्रबंधकीय समस्याओं का सामना किसको करना चाहिए? निम्न स्तरीय प्रबंधन को करना चाहिए। फ्रेंड, जब भी आप वीडियो देखें तो मोबाइल को हॉरिजॉन्टल वे में लिया कीजिए ताकि वीडियो जो है स्पष्ट दिखता है, क्वेश्चन आपको स्पष्ट समझ में आता है। अगला क्वेश्चन है, अपवाद द्वारा प्रबंध में कौन से प्रबंधक उन सूचनाओं पर ध्यान देते हैं जो अपवाद स्वरूप हैं? उच्च प्रबंधक, निम्न स्तरीय प्रबंधक या मध्यवर्गीय प्रबंधक? तो देखते हैं, इनमें देते हैं उच्च स्तरीय प्रबंधक। उच्च स्तरीय प्रबंधक अपवाद द्वारा प्रबंध में उन सूचनाओं पर ध्यान देते हैं जो अपवाद स्वरूप है। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, लास्ट, लास्ट वीडियो का एक क्वेश्चन था कि अभिप्रेरणा का जो एक्स वाई सिद्धांत है वो किसने दिया है? वो मैक्स ग्रेगर ने दिया है। मैंने उसको कमेंट में सही कराया था, तो आप उसको मैक्स ग्रेगर करिएगा। अभिप्रेरणा का जो एक्स वाई सिद्धांत है, एक्स वाई थ्योरी है, वो किसने दी थी? मैक्स ग्रेगर ने दी थी। तो उसको मैंने सही करा दिया था कमेंट में। कोई भी क्वेश्चन अगर गलत हो जाता है तो मैं कमेंट में उसको सही करा देती हूँ, तो आप उसको क-, एक बार कमेंट ज़रूर चेक कर लिया कीजिए और कमेंट किया भी कीजिए। निम्न कथन दिया है, नियोजन भविष्य को पकड़ने के लिए बनाया गया पिंजरा है। नियोजन भविष्य को पकड़ने के लिए बनाया गया पिंजरा है। नियोजन की यह परिभाषा किसने दी? नियोजन की यह परिभाषा किसने दी कि नियोजन भविष्य को पकड़ने के लिए बनाया गया पिंजरा है? ये दी थी फ्योल ने, हेनरी फ्योल ने दी थी। नियोजन भविष्य को पकड़ने के लिए बनाया गया पिंजरा है, यह किसने बोला था? ये हेनरी फ्योल ने बोला था। फ्रेंड्स, जिस, जिस किसने क्या कहा, कौन, किसके कितने सिद्धांत हैं प्रबंधन में, किसकी कौन सी पुस्तकें हैं, इसके लिए मैं ट्रिक करवा रही हूँ। बहुत सारे वीडियोस मैंने ट्रिक के करवाए हैं, नहीं देखे हैं तो चैनल पर जाके ज़रूर देखिएगा। उससे आपको ये सभी जितने भी इस किसने क्या कहा है वो ट्रिक द्वारा याद हो जाएंगे। तो आप जो भूल जाते हैं या याद नहीं होती हैं कठिन कठिन लाइनें, तो ट्रिक के द्वारा आप तुरंत याद कर पाएंगे। अगला, अगला होता है, निर्देशन की आवश्यकता कब होती है? निश्चित समय पर, मांगने पर या हर समय? तो निर्देशन आपको कब चाहिए होता है? मांगने पर। निर्देशन कब चाहिए होता है? मांगने पर। सामाजिक उत्तरदायित्व की विचारधारा का दोष क्या है? वैधानिक मुक्ति, वैधानिक मुक्ति, अस्पष्टता, निरंतर देखते रहने का सिद्धांत या उपरोक्त सभी। सामाजिक उत्तरदायित्व की विचारधारा का दोष इनमें से क्या है? वैधानिक मुक्ति है, अस्पष्टता है, निरंतर देखते रहने का सिद्धांत है या उपरोक्त सभी है? तो इसका आंसर है उपरोक्त सभी। सामाजिक उत्तरदायित्व की विचारधारा में वैधानिक मुक्ति, अस्पष्टता, निरंतर देखते रहने का सिद्धांत और उपरोक्त सभी सब आ जाता है। फ्रेंड्स, ये टोटल चौदह सौ तिरसठ प्लस प्रश्न की आप पीडीएफ भी परचेस कर सकते हैं। नब्बे रुपये में आपको ये एमसीक्यू की पीडीएफ मिल जाएगी। यही जिनसे आप पढ़ रहे हैं यही एमसीक्यू हैं।
प्रबंध के सामाजिक उत्तरदायित्व के विचार की लोकप्रियता का कारक क्या है? प्रबंध के सामाजिक उत्तरदायित्व की विचार की लोकप्रियता का कारक क्या है? उपभोक्तावाद, जनमत की जागरूकता या पेशेवर प्रबंध या उपरोक्त सभी। तो इसके सभी ही आंसर हो जाएंगे। कंपनी अंकेक्षण का पारिश्रमिक किस धारा के अंतर्गत किया जाता है? कंपनी अंकेक्षण का पारिश्रमिक किस धारा के अंतर्गत किया जाता है? धारा 228, धारा 227, 224 आठ या 226 दो। तो किसके अंतर्गत किया जाता है? 224 आठ के अंतर्गत किया जाता है। किसके अंतर्गत किया जाता है? 224 आठ के अंतर्गत कंपनी अंकेक्षण का पारिश्रमिक दिया जाता है। अगला क्वेश्चन है, प्रबंधकों से सलाह देना अंकेक्षक का उद्देश्य है, प्रधान, मुख्य, सहायक या सामाजिक। तो प्रबंधकों से सलाह देना एक अंकेक्षक का सहायक उद्देश्य है। प्रबंधकों से सलाह देना अंकेक्षक का कौन सा उद्देश्य है? सहायक उद्देश्य है। सलाह देना या प्रबंधकों, जो बड़े-बड़े प्रबंधकों हैं उनसे सलाह लेना, ये सभी क्या होते हैं? ये सलाह सहायक उद्देश्य होते हैं। उच्च स्तरीय प्रबंधक नियोजन पर अपने समय का कितना भाग व्यय करता है? उच्च स्तरीय जो प्रबंधक होता है वो नियोजन पर अपने समय का कितना भाग व्यय करता है? पैंतीस, पचास, पचहत्तर या पैंतालीस। तो इनमें से कितना भाग व्यय करता है? पैंतीस भाग व्यय करता है। सबसे ज़्यादा जो खर्च करता है नियोजन पे, जो निम्न स्तर के प्रबंधक होते हैं वो सबसे ज़्यादा करते हैं, उच्च स्तर के प्रबंधक सबसे कम करते हैं। कितना भाग करते हैं ये? पैंतीस भाग करते हैं। अगला क्वेश्चन है, गैंट बोनस योजना में क्या होता है? गैंट बोनस योजना, श्रमिकों को न्यूनतम दैनिक मजदूरी की गारंटी दी जाती है, उच्च व निम्न दो मजदूरी दरें निश्चित की जाती हैं, टेलर प्रणाली के सभी दोष पाए जाते हैं, श्रमिक को प्रत्येक स्थिति में बोनस प्रदान किया जाता है। तो इसका आंसर है श्रमिक को न्यूनतम दैनिक मजदूरी की गारंटी दी जाती है। किसमें दी जाती है न्यूनतम? अगर गैंट बोनस योजना है, कोई गैंट बोनस योजना मिली है तो इसका मतलब है कि श्रमिकों को एक न्यूनतम मजदूरी जरूर ही दी जाएगी, एक न्यूनतम दैनिक मजदूरी की गारंटी दी जाती है कि आपको इतना मजदूरी मिलेगा ही मिलेगा। व्यक्ति जिसने वैज्ञानिक प्रबंध का विचार दिया था, Maslow, Peter F Drucker, Taylor या डगलस मैकग्रेगर। मैंने ट्रिक में भी ये बताया है कि यहाँ वैज्ञानिक आ जाए वहाँ टेलर का लगा दीजिएगा कि वैज्ञानिक प्रबंध का सिद्धांत किसने दिया था, टेलर ने दिया था। निर्णय विभिन्न विकल्पों के मध्य एक चयन है, यह कथन किसका है? निर्णय जो है, निर्णय मतलब डिसीजन, जो सबसे फाइनल स्टेज होती है प्रबंधन की, वो बोल रहे हैं कि वो विभिन्न विकल्पों के मध्य चयन है, तो यह कथन किसका है? जॉर्ज आर टेरी का है, हर्बर्ट ए साइमन का है, पीटर एफ ड्रकर का है या ओ ओ डोनेल का है। तो निर्णय विभिन्न विकल्पों के मध्य चयन है, यह कथन है पीटर एफ एफ ड्रकर का। पीटर एफ ड्रकर का चयन निर्णय ड्रकर का ये कथन है कि निर्णय विभिन्न विकल्पों के मध्य चयन है। निर्णय विभिन्न विकल्पों के मध्य चयन है, यह कथन किसका है? पीटर एफ ड्रकर का है। विभागीयकरण किसमें उपयुक्त होता है? विभागीयकरण किसमें उपयुक्त होता है? कुटीर उद्योग में, बड़े उद्योगों में या लघु उद्योग में, जिसमें अलग अलग विभागों में बांट दिया जाता है, तो ये होता है बड़े उद्योगों में। विभागीयकरण किसमें उपयुक्त होता है? बड़े उद्योगों में उपयुक्त होता है। फ्रेंड, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरे व्हाट्सएप, टेलीग्राम, what Facebook, Twitter की लिंक मिल जाएगी, ज्वाइन कर लीजिएगा। अगर आपने मेरा अभी तक इंस्टा फॉलो नहीं किया है तो फॉलो कर लीजिएगा। A K A N K S H A one nine five seven ये मेरी इंस्टा आईडी है, यहाँ पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। यहाँ आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें मिलेंगी, स्टडी से रिलेटेड मिलेगी, मोटिवेशनल थॉट मिलेंगे, तो इसको फॉलो ज़रूर कर लीजिएगा। और अगर आपने अभी तक आपका नंबर मेरे व्हाट्सएप पर सेव नहीं कराया है तो हाय लिखकर और अपना नाम लिखकर मेरे पास व्हाट्सएप पर सेव करा दीजिएगा। यहाँ से आपको मेरे स्टेटस शो हो सकेंगे और स्टेटस से भी आपको महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर आप कर पाएंगे। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। क्रियात्मक संगठन के जन्मदाता के रूप में किसको जाना जाता है? क्रियात्मक संगठन के जन्मदाता के रूप में किसको जाना जाता है? एप्ले, हेनरी फियोल या टेलर? क्रियात्मक संगठन के जन्मदाता इनमें से किसको जाना जाता है? एप्ले, हेनरी फ्योल या टेलर? तो इनमें से किसको जाना जाता है? क्रियात्मक संगठन, याद रखिएगा बहुत महत्वपूर्ण है। क्रियात्मक संगठन को जाना जाता है एप्ले। एप्ले को जाना जाता है क्रियात्मक संगठन के जन्मदाता के रूप में। क्रियात्मक संगठन का जन्मदाता कौन है? एप्ले है। अगला है, मनोबल व्यक्तियों व समूहों में पाई जाने वाली वह मानसिक भावनात्मक स्थिति है जो उनकी सहयोग करने की रुचि का निर्धारण करती है। मनोबल, मनोबल व्यक्तियों और समूह में पाई जाने वाली मानसिक भावनात्मक स्थिति है। मनोबल के द्वारा किसी का मनोबल बढ़ा के आप उसको बहुत ऊंचा पहुंचा सकते हैं, तो ये उसकी भावनात्मक स्थिति हो जाती है जो उनकी सहयोग करने की रुचि का निर्धारण करती है। ये किसने बोला है? जूसियस, फिलिप्पो, डेलियोडर या स्लेंडर? किसने बोला है? ये बोला है फिलिप्पो ने। किसने बोला है? फिलिप्पो ने। फिलिप्पो ने बोला है कि मनोबल व्यक्तियों व समूहों में पाई जाने वाली मानसिक भावनात्मक स्थिति होती है जो उनके सहयोग करने की रुचि का निर्धारण करती है। किसने बोला है? ये फिलिप्पो ने बोला है।
किसने बोला है मनोबल व्यक्तियों व समूह में पाई जाने वाली वह मानसिक भावनात्मक स्थिति है जो उनकी सहयोग करने की रुचि का निर्धारण करती है, वो है फिलिप्पो। अगला है उत्पादन प्रत्याशी योजना के प्रतिपादक कौन है? प्रीस्टमैन, काउडन, स्कैनलैन या टाउन? तो इसके हैं प्रीस्टमैन। कौन है? प्रीस्टमैन। सत्यापन के कुल कितने सिद्धांत होते हैं? सात, छः, पाँच या आठ? सत्यापन के आठ सिद्धांत होते हैं। सत्यापन के कितने सिद्धांत होते हैं? तो सत्यापन के सिद्धांत होते हैं आठ। कितने सिद्धांत होते हैं सत्यापन के? आठ। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन पढ़ने से पहले ये मेरी प्रबंधन की प्रश्नोत्तरी इस प्रकार से आपको बुकलेट मिलेगी। ये नब्बे रुपये की इसकी पीडीएफ है, आप इसको परचेस कर सकते हैं। साथ में अगर आप पटवारी के नोट्स लेना चाहते हैं तो पटवारी के नोट्स की हमारी दस बुकलेट आपको मिलेंगी पूरे सिलेबस को कवर करते हुए। साथ में एक व्हाट्सएप का ग्रुप मिलेगा जहां पर आपकी तैयारी कराई जाएगी, तो आप वो भी परचेस कर सकते हैं। अगर आप राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय करंट अफेयर्स लेना चाहते हैं जिसकी निन्यानवे रुपये की पीडीएफ है तो आप वो भी ले सकते हैं। साथ में आप मध्य प्रदेश करंट की पीडीएफ लेना चाहते हैं तो मध्य प्रदेश करंट की पीडीएफ आपको उनचास रुपये में मिल जाएगी। तो अगर आप ये पटवारी के लिए नोट्स लेना चाहते हैं तो आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। क्वेश्चन है, कर्मचारी राज्य बीमा योजना का प्रशासन कार्य करती है, कौन सी संस्था करती है? कर्म भारतीय सामान्य बीमा निगम संस्था, कर्मचारी राज्य बीमा निगम संस्था, भारतीय जीवन बीमा निगम संस्था या भारतीय औद्योगिक विकास संस्था। तो ये करती है कर्मचारी राज्य बीमा निगम संस्था। अगला है, निर्देशन की मांग आवश्यकता कभी होती है? हमने अभी पढ़ा था निश्चित समय पर, मांगने पर, हर समय या कभी नहीं, तो इसका है मांगने पर। कोयला खान भविष्य निधि व विविध व्यवस्थाएं अधिनियम पारित व लागू कब किया गया? कोयला खान भविष्य निधि व विविध व्यवस्थाएं अधिनियम 1956 में, 1951 में, 1948 में या 1945 में? 1948 में किया गया। मजदूरी का जो अधिनियम आया था वो भी उन्नीस सौ अड़तालीस में आया था। कोयला खान भविष्य निधि व विविध व्यवस्थाएं अधिनियम भी कब आया था? 1948 में आया था। अगला है, वर्तमान में कर्मचारी भविष्य निधि योजना में सम्मिलित होने के लिए अधिकतम वेतन प्रतिमाह कितना रुपए हो सकता है? पचास हजार, पैंतीस सौ, पच्चीस सौ या पंद्रह सौ? तो ये हो सकता है पचास हजार। अगला है, अनुग्रह भुगतान संशोधित अधिनियम कब लागू किया गया? अनुग्रह भुगतान संशोधन संशोधित अधिनियम फ्रेंड्स ये पाँच हजार है, इसका आंसर पाँच हजार कीजिएगा। वर्तमान में कर्मचारी भविष्य निधि योजना में सम्मिलित होने के लिए अधिकतम वेतन कितना प्रतिमाह हो सकता है? पाँच हजार रुपये प्रति माह हो सकता है।
अनुग्रह भुगतान संशोधित अधिनियम लागू कब किया गया था? 1948, बहत्तर, चौरासी या छिहत्तर? तो उन्नीस सौ चौरासी में ये लागू किया गया। अनुग्रह भुगतान संशोधित अधिनियम कब लागू किया गया? उन्नीस सौ चौरासी में। सामाजिक सुरक्षा सर्टिफिकेट योजना कब लागू की गई? उन्नीस सौ बयासी में। सामाजिक सुरक्षा सर्टिफिकेट योजना कब लागू की गई? उन्नीस सौ बयासी में की गई। सामाजिक उत्तरदायित्व संबंधी चुनौतियों में कौन सा प्रश्न शामिल नहीं होगा? संगठन के कार्य से उत्पन्न प्रदूषण, आम्लिक प्रभाव व वातावरण असंतुलन की स्थिति अनुभूति को कम करने में कार्मिक विभाग क्या कर सकता है? कैफेटेरिया, मनोरंजन क्लब व कॉमन हॉल कितने उपयोगी सिद्ध हो रहे हैं? किस प्रकार कार्य उत्पादकता बढ़ाते हुए कर्मचारी के जीवन को आनंददायक बनाया जा सकता है? कार्य और व्यक्ति विकास में कितना उपयोगी योगदान द्वारा संगठन द्वारा संभव है? तो सामाजिक उत्तरदायित्व संबंधी चुनौतियों में कौन सा आंसर सही हो जाएगा? बी, कैफेटेरिया, मनोरंजन क्लब में कॉमन हॉल कितने उपयोगी सिद्ध हो रहे हैं, ये आंसर नहीं होगा, बाकी सब तीनों सही हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन है, प्रसिद्ध पुस्तक फिलोसॉफी ऑफ मैनेजमेंट किसके द्वारा लिखी गई? Philosophy of management Henri Fayol, Oliver Shelton, Lyndall Urwick या फ्रेडरिक विंस्लो टेलर? तो ओलिवर सेल्टन के द्वारा लिखी गई है। फिलोसॉफी ऑफ मैनेजमेंट किसके द्वारा लिखी गई है? ओलिवर सेल्टन के द्वारा फिलोसॉफी ऑफ मैनेजमेंट लिखी गई है। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा निर्णयन प्रक्रिया का अंश नहीं है? समस्या की पहचान, समस्या का विश्लेषण, उद्देश्यों तथा अपेक्षित संसाधनों का निर्धारण या वैकल्पिक संसाधनों का विकास। तो उद्देश्यों तथा अपेक्षित संसाधनों का निर्धारण, ये निर्धारण निर्धारित नीतियों में आएगा, निर्णय की प्रक्रिया में नहीं आएगा। निर्णय की प्रक्रिया में समस्या की पहचान आएगी, विश्लेषण होगा और वैकल्पिक संसाधनों का कौन से वैकल्पिक संसाधनों का विकास कर सकते हैं ये आएगा। अगला है, अंकेक्षण कार्यक्रम का महत्वपूर्ण दोष क्या होता है? कि जांच स्पष्ट रूप से नहीं की गई है, कार्य यथावत होता है, जांच में कार्य शिथिलता होती है या यह अधिक खर्चीला होता है। तो इसका इसका जो महत्वपूर्ण दोष है कि इसमें कार्य जो है जैसा है वैसा ही रहता है। कार्य कैसा रहता है? कार्य यथावत रहता है अंकेक्षण कार्यक्रम में। अगला क्वेश्चन है, आदेश की एकता सिद्धांत का प्रतिभा अर्थ क्या होता है? विचारों एवं कार्यों की एकता, स्टाफ अधिकारी द्वारा निर्देश, अधीनस्थों के बीच एकता या रेखाधिकारी द्वारा निर्देश। तो यह रेखाधिकारी द्वारा निर्देश आदेश की सिद्धांत का अर्थ है। रेखा अधिकारी द्वारा निर्देश आदेश की एकता सिद्धांत का अर्थ है। संगठन प्रबंध की आधारशिला है, ये किसने कहा था? संगठन प्रबंध की आधारशिला है ये बोला है लॉन्सवरी फ्रिश ने। किसने बोला है? लॉन्सवरी फ्रिश ने बोला है कि संगठन प्रबंध की आधारशिला है। संगठन के क्रियात्मक स्वरूप को सबसे पहले किसके द्वारा विकसित किया गया? एल्टन मियो, टेलर का वैज्ञानिक प्रबंध, हेनरी फेयोल या सेना। तो संगठन के क्रियात्मक सिद्धांत स्वरूप को प्रतिपादित किया था टेलर ने। क्रियात्मक स्वरूप किसने दिया था? टेलर ने सबसे पहले दिया था।
प्रबंध के समन्वय कार्य का उद्देश्य क्या होता है? प्रबंध के समन्वय कार्य का उद्देश्य क्या है? सुधारात्मक कार्य मार्ग तय करना, विभिन्न क्रियाओं में सामंजस्य बिठाना, पर्यावर्त सेवी वर्गियों की व्यवस्था करना या इनमें से कोई नहीं। तो प्रबंध के समन्वय कार्य का उद्देश्य क्या होता है? विभिन्न क्रियाओं में सामंजस्य बिठाना। प्रबंध के समन्वय कार्य का उद्देश्य क्या होता है? विभिन्न प्रक्रियाओं में सामंजस्य बिठाना। अगला है, कर्मचारी स्वभागिता के उद्देश्यों को किसने स्पष्ट किया? वी वी गिरी ने, शंकर दयाल शर्मा ने, ज्ञानी जैल सिंह ने या नीलम संजीव रेड्डी ने? डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा ने कर्मचारिता, कर्मचारी स्वभागिता के उद्देश्यों को स्पष्ट किया। कर्मचारी स्वभागिता के उद्देश्यों को किसने स्पष्ट किया? शंकर दयाल शर्मा ने किया। अगला है, उच्चाधिकारों और अधीनस्थों के बीच होने वाला संचार क्या कहलाता है? उच्च अधिकारी और अधीनस्थों के बीच लंबवत संचार, विकर्णीय संचार, क्षैतिज संचार या इनमें से कोई नहीं। तो उच्च अधिकारों और अधीनस्थों के बीच जो उच्च अधिकारी होते हैं और अधीनस्थ होते हैं उनके बीच जो संचार होता है वो लंबवत संचार कहलाता है। कैसा? लंबवत संचार। अगला है, भिन्न पदानुक्रम स्तरों के प्रबंधकों के बीच अलग-अलग जो पद वाले रहते हैं उनके स्तरों के प्रबंधकों के बीच होने वाला संचार क्या कहलाता है? क्षैतिज, लंबवत या विकर्णीय। तो ये कहलाता है क्षैतिज। निम्न पदानुक्रम स्तरों के प्रबंधकों के बीच होने वाला संचार कैसा कहलाता है? क्षैतिज कहलाता है। और उच्च से नीचे के लिए क्या कहलाता है? लंबवत कहलाता है। और भिन्न अलग-अलग पदानुक्रम स्तरों के प्रबंधकों के बीच होने वाला कैसा कहलाता है? क्षैतिज कहलाता है। सो फ्रेंड्स, ये थे हमारे आज 401 क्वेश्चन हमने करे। आशा है आपको पसंद आएंगे। अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, कमेंट करके बताइए। अगर आप ये प्रश्नोत्तरी लेना चाहते हैं तो आप नब्बे रुपये का पेमेंट करके इसको ले सकते हैं। Okay friends, thank you.